Hi everyone, कैसे हो आप? मैं हूं जीत और हम कंटिन्यू करने जा रहे हैं अपनी बहुत ही प्यारी कैट एडवेंचर गेम जिसका नाम है stray. वैसे भाई पिछले एपिसोड में हम यहां तक तो पहुंच गए थे, लेकिन अपनी कहानी को आगे बढ़ाने से पहले एक बार हम बात कर लेते हैं पिछले एपिसोड के बारे में। सो गाइस, पिछले एपिसोड में हम अपने दोस्त क्लेमेंटाइन से मिलते हैं जिसके पास इस खतरनाक रोबोटिक दुनिया से बाहर निकलने का एक बहुत ही ज़बरदस्त प्लान है। लेकिन यार उसके लिए हमें एक बैटरी चुरानी होगी जो कि इसी फैक्ट्री के अंदर है। हमने फैक्ट्री के अंदर जाने का जुगाड़ कर लिया है। सो चलिए चलते हैं सीधे फैक्ट्री के अंदर और शुरू करते हैं अपनी कहानी को। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है so do not forget to subscribe. भाई गार्ड को चकमा देकर हम इस फैक्ट्री के अंदर तो आ गए हैं, लेकिन यहाँ से चालू होता है अपना असली मिशन, क्योंकि वो बैटरी हमें ढूंढनी है और दोबारा से जाना है अपने दोस्त क्लेमेंटाइन के पास। लेकिन यहाँ पर रास्ता कहाँ है भाई? ओ ये क्या है यार, शायद ये कोई ड्रोन है और ये कर क्या रहा है यहाँ पर? यार मुझे लग रहा ना ये यहाँ की रखवाली कर रहा है, बट फिलहाल हम इससे छुप के भाग सकते हैं। यार कब तक भागेंगे भाई? यहाँ पर भी दो ड्रोन्स हैं और जस्ट गेट अपने सामने है। मुझे लग रहा है ना ये पूरी बिल्डिंग पे होने वाले हैं और हमें इनके पैटर्न को अच्छी तरीके से पढ़ना होगा, उसके बाद हम जा सकते हैं। ओके, हम बॉक्स पे तो छुप चुके हैं भाई। जैसे ये राइट में जाएगा ना मैं फिर से भागने वाला हूँ। ठीक है बिल्ले, जल्दी से चलते हैं यहाँ से। ओए ये क्या यार, मैं गलत आ गया भाई। एक चीज़ तो समझ में आ रही है, जब तक हम इनकी लाइट के रडार के अंदर नहीं आएंगे ये हमें नहीं पकड़ सकते हैं। ओह भाई साहब ये क्या कर रहे हैं यार, काम कर लो, सब टाइम पास कर रहे हैं यहाँ पर। बढ़िया, एक सामने भी है यार और बुरे फंस गए भाई। इस ड्रोन के जस्ट पीछे एक लीवर है जिससे हम गेट को खोल सकते हैं किसी। अभी हम भागते हैं, मतलब जैसे ये थोड़े से दाएं बाएं होंगे ना हम इधर उधर जा सकते हैं। ओके, इसको खींच के देखते हैं भाई कौन सा गेट खुलने वाला है यहाँ पर। भाई गेट तो अपना ये खुल चुका है, लेकिन यहाँ से हम जाएं कैसे यार इनसे बचकर। एक सेकंड, हम इस साइड से नहीं जा सकते हैं क्योंकि वो पोल सिर्फ एक ही बार घूमने वाला था।
अभी भाग बिल्ले, अभी भाग, जैसे ये नज़र हटेगी इनकी हम भागते चलेंगे। क्या सीन चल रहा है यार, एक से पीछा छुटाओ एक सामने आ जाता है। अच्छा लेकिन एक चीज़ समझ में आई, जैसे ये बॉक्स आएंगे ना हम इनके शैडो के पीछे भाग सकते हैं। ओके जल्दी चल बिल्ले। भाई यहाँ पर तो तगड़ी साफ सफाई चल रही है। मैं समझ गया यार, इन्हीं बॉक्सेस के सहारे हमें आगे बढ़ते रहना है, लेकिन बच बचा के यार, अगर पकड़े गए तो पता नहीं है ड्रोन्स क्या करेंगे, बट हमें पकड़े ही नहीं जाना ना भाई। अच्छा यहाँ पर तो कोई ड्रोन्स नहीं है, हम ड्रम्स के थ्रू जा सकते हैं। भाई काफ़ी खतरनाक मिशन चल रहा है यार अपने इस प्यारे से बिल्ले का। जल्दी बढ़, एक सेकंड यार, लाइट का कलर चेंज हुआ था ना अभी थोड़ी देर के लिए, मुझे लगता है ये नोटिस किए हैं बट इतना जल्दी अभी रिएक्ट नहीं किए। चलो ठीक है यार, बच गया कैसे भी। वो बैटरी कहाँ मिलेगी यार, आसपास चल के हमें ढूंढना पड़ेगा। यहाँ पर ये तो काम कर रहे हैं यार। इस रूम के दूसरी साइड बैटरी तो दिख रही है अपने को, बट इस लेजर को कैसे हटाया जाए। वैसे इस ड्रम का हम यूज़ कर सकते हैं क्योंकि शुरुआत की मिशनों में हमने इसका यूज़ किया हुआ है। लेकिन यार मुझे डर लग रहा है, क्या ये सही होगा? क्या पता अपने बिल्ले का भाई तंदूर बन जाए यहाँ पर। नहीं नहीं सेफ है यार, ड्रम के अंदर अगर हम जा रहे हैं ना तो अपने को कोई दिक्कत नहीं हो रही है। ओके सो ये है बैटरी, लेकिन यार इसको निकाला कैसे जाए, कुछ अपने को ना दिमाग लगाना पड़ेगा यहाँ पर। ये रेड बॉक्स क्या है? ओके ये ग्रीन हुआ और ये बैटरी का कवर ऊपर हुआ। अच्छा एक यहाँ पर भी है। भाई मुझे लग रहा है ना यहाँ पर जो ये तीन स्क्वायर बॉक्स है ना, इन्हीं से काम बनेगा। और ये क्या चीज़ है? वो इसको तो मैं हैक भी कर सकता हूँ भाई। अच्छा इसको मैं अपने पास बुला सकता हूँ, ये ठीक है। लेकिन हमें तीनों बॉक्स पे कुछ ना कुछ रखना होगा। एक पे ये हम मशीन रख देंगे, एक पे हो सकता है हम उस ड्रम का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन तीसरी चीज़ क्या है वो हमको ढूंढना पड़ेगा। क्या है यार प्यारे बिल्ले, दिमाग लगा थोड़ा सा। एक सेकंड, यहाँ पर कुछ हो सकता है भाई, यहाँ पर चल के देखते हैं। यार यहाँ पर एक मशीन और दिख रही है ना अपने को दूसरी साइड, अगर हम उस तक पहुंच सके ना तो हो सकता है अपना काम बन जाएगा। पहले इस मशीन से उस जाली के पास चलते हैं और फिर दूसरी साइड।
ठीक है ओके भाई, लगता है अपनी बात बन जाएगी क्योंकि ये लीवर दिया हुआ है और इससे हम गेट तो खोल ही सकते हैं। ठीक है भाई, क्या बात है यार, क्या अपना डिटेक्टिव बिल्ला है भाई, हर चीज़ें इसको परफेक्ट पता होती है। सो ठीक है, इन तीनों बॉक्स पर हम उन दो मशीन्स को रखते हैं और एक में ड्रम को ट्राई करते हैं, फिर हो सकता है हम उस बैटरी को निकाल सकें। ओके, इसको भी हम चालू करके इसको सही जगह पे लगा देते हैं पहले तो। ठीक है भाई, दो बॉक्स को तो हमने क्लियर कर लिया है, अब बचा हुआ है तीसरा। वैसे भाई मुझे लग रहा है ना हम अपने गेम की एंडिंग के काफ़ी क्लोज हैं और हो सकता है ये एक आध एपिसोड में ख़त्म भी हो जाए। और अगर आप लोगों ने इसके प्रीवियस वीडियोस को नहीं देखा है तो मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, आप लोग चेकआउट कर सकते हो। और अभी हम इस बैटरी को ले सकते हैं भाई। वो ये क्या यार, यहाँ पर तो अलार्म वगैरह बज चुका है और ये सारी मशीनें काम करना क्यों बंद कर दी भाई? We got it, quick let get out, we have got to get this battery back to Clementine. So भाई अपने ड्रोन का कहना है कि जल्द से जल्द हमें यहाँ से निकलना होगा, इससे पहले वो हमें वो खतरनाक ड्रोन्स पकड़ लें। भाई फ्री की सवारी भी मिल गई अपने को। वो ये यार, ये जगह तो जानी पहचानी लग रही है, शायद यहीं से तो कल हम गए थे और हम आ चुके हैं अपने टाउन में। ठीक है भाई, हम फटाफट से क्लेमेंटाइन के घर में चलते हैं और उसको ये बैटरी ले जाके दे देते हैं। लेकिन ये क्या यार, ये क्या सीन चल रहा है? उस पूरे भाई अपार्टमेंट को सील कर दिया गया क्या? लेकिन चल के देखते हैं भाई क्या सीन चल रहा है वहां पर। यार ये तो ड्रोन साले हर जगह पर घूम रहे हैं। अब मुझे डर लग रहा है वो क्लेमेंटाइन उस रूम पे अपनी दोस्त होगी भी या फिर ये उसको किडनैप करके कहीं ले गए हैं, ये मुझे नहीं पता। ठीक है, बच बचा के पहले तो हम उसके फ्लैट में चलते हैं और देखते हैं भाई क्या सीन चल रहा है वहां पर। अभी भागते हैं यार, अभी अभी सही टाइम। एक सेकंड एक सेकंड, फिर आ गई यार लाइट। यार मुझे लग नहीं रहा है कि क्लेमेंटाइन अब वहां पर होगी। हो सकता है या तो ये किडनैप करके ले गए हों या फिर इनके पकड़ने से पहले मेरी दोस्त भाग गई हो। ये तो हर जगह पर है यार। कोई बात नहीं, हम घूम कर चलते हैं। यार शायद यहाँ पर भी एक ड्रोन उड़ रहा है। वो इसने हमें देख लिया। एक सेकंड, बॉक्स पे छुप जा बिल्ले जल्दी से।
बच गए यार, ये तो साले फायरिंग भी करते हैं भाई, आप समझ में आया, मतलब बहुत ज़्यादा सेफ रहना पड़ेगा वरना मारे भी जाएंगे। ठीक है, अभी हम यहाँ से निकलने का कुछ जुगाड़ ढूंढते हैं। ओके, बस तुम उधरी साइड देखते रहना और हम चुपचाप से निकल जाएंगे साइड से। भाई बस एक फ्लोर और हम अपने दोस्त के पास होंगे। बट ये देखो यहाँ पर भी एक लगा हुआ है और जाना है हमें जस्ट सामने। यार हम इस, क्या है ये बोर्ड, एड बोर्ड है, एडवर्टीजमेंट बोर्ड, इसके थ्रू जा सकते हैं। यार हम घर में तो आ गए हैं और क्लेमेंटाइन कहाँ है, कहाँ हो डियर क्लेमेंटाइन? हमने वो बैटरी चुरा ली है। यार मुझे डर लग रहा है वो दिख नहीं रही है कहाँ कहीं पे भी। भाई ये ड्रोन भी अपना पूछ रहा है, नो साइन ऑफ क्लेमेंटाइन। भाई यार जिस चीज़ का डर था वही हुआ। बट देखते हैं क्या क्या अपने को क्लू मिलता है यहाँ पर। ओके सो क्लेमेंटाइन ने हमें एक मिस्टीरियस मैसेज छोड़ा हुआ है जिसको हमें डिकोड करना है, उसके बाद पता चलेगा कि वो कहाँ पर गई हुई है। सो ठीक है यार, ऐसी चीज़ों करने पर ना बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। सो हमें ढूंढनी है चार चीज़ें जिसमें छुपे हुए हैं चार मैसेज। ओके ठीक है भाई, हम एक काम करते हैं, घर के किसी एक हिस्से से चालू करते हैं ना, तब बनेगा काम। नहीं तो अगर हम ऐसे एक एक रूम पे जाएंगे ना तो परेशान हो जाएंगे। यहाँ पर तो कुछ नहीं है भाई, यहाँ पर ये शायद स्टोर रूम है। यहाँ पर ओ ये क्या यार, ये चमकीली सी लाइट क्या है, इसमें कुछ हो सकता है, चल के देखते हैं। Inspect, I have no idea what is this but it's glow. So ठीक है भाई, उन चारों में से ना एक ये मैसेज है और इसका कोड है नाइट क्लब। ओके, अब हमें ढूंढने हैं तीन और। इस एरिया को हमने क्लियर कर लिया है, अब देखते हैं भाई कुछ और। वैसे ये क्या चीज़ है, इससे धुआं वगैरह निकल रहा है। My sensor can only detect harmless. ये क्या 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 बोल रही है यार अपना ये drone. It's is I am with. Okay भाई अच्छी बात है, हमने दो मैसेज डिकोड कर लिए हैं। और तीसरा यार, तीसरा कहाँ पे हो सकता है? वैसे इस रूफ में हम अगर चले जाए ना तो हो सकता है कुछ चीज़ें मिल जाएं, बट सबसे पहले इस टॉवेल को हम खींच के देखते हैं। ओके, एक बॉक्स तो बाहर आया, इसमें तो कुछ नहीं है। ऊपर चल के देखते हैं हम।
यस भाई क्या बात है, हमने तीसरा क्लू भी ढूंढ लिया हुआ है जो कि हमारी पिक से मैच कर रहा है। ब्लेजर, ओके 3 हमें मिल चुके हैं, I am with और ब्लेजर और नाइट क्लब। मतलब मुझे लग रहा है ना कि क्लेमेंटाइन नाइट क्लब में ब्लेजर के साथ है, अब यही तो होना चाहिए। ब्लेजर भाई वही बंदा जिसने हमें फैक्ट्री में अंदर जाने पे मदद की थी। लेकिन फिर भी हम अपने चौथे क्लू को ढूंढते हैं, कहाँ पे हो सकता है आखिरी क्लू। दिमाग लगा अपने बिल्ले, कहाँ पे हो सकता है वो। ये क्या चीज़ है भाई, मिल गए अपने को, चारों क्लू मिल चुके हैं। और वो क्लू क्या कहता है एक बार हम देख लेते हैं भाई। सो अपने को पता चल चुका है कि हमें जाना है नाइट क्लब में, जहां हमारे दोस्त क्लेमेंटाइन है ब्लेजर बंदे के साथ। भाई क्या नाम है यार ब्लेजर, अपने यहाँ तो ये कपड़े होते हैं बट पता नहीं। सो यहाँ से चलते हैं सीधे नाइट क्लब। ओ भाई क्या सीन चल रहा है यार, हमें ये बाउंसर्स अंदर नहीं जाने दे रहे हैं। I don't think the bouncer is going to be let in. Hey guys, I think we are going to have to climb back. भाई कोई बात नहीं, हमने इस क्लब के पीछे से अंदर जाने का रास्ता ढूंढ लिया है और हम अंदर चल के देखते हैं। भाई एलेक्स हमसे पूछ रहा है अगर तुम्हें पार्टी करनी हो तुम अंदर आ सकते हो। बिल्कुल भाई, इसीलिए तो हम क्लब पर आए हैं। यहाँ तो फुल माहौल बना हुआ है भाई, और ये सारे बोट्स डांस कर रहे हैं। वो ये तो सिर्फ हाथों से डांस कर रहा है एक। लेकिन भाई हमें इनका डांस नहीं देखना है, हमें अपने दोस्त ब्लेजर और क्लेमेंटाइन को ढूंढना है। कहाँ चलें, यहाँ पर क्या है भाई? म्यूजिक तो काफ़ी तगड़ा बज रहा है यार, और ये डीजे देखो क्या शानदार है। अच्छा यहाँ पर एक लीवर दिया हुआ है, ये क्या चीज़ है? ओके मतलब ये जो भी मशीन हो इससे हम ऊपर वाले फ्लोर में जा सकते हैं, लेकिन उसके लिए हमें एक लीवर की ज़रूरत होगी। वहाँ पर तो हमें वो डीजे जाने नहीं देगा। सो चल के सबसे पहले ना हम वो लीवर ढूंढते हैं। A missing lever is preventing us from reaching the upper level. So ठीक है भाई, क्या काम मिलते हैं यार अपने को। हमें ढूंढना है एक लीवर जो कि यूज़ हो सकता है उस मशीन पर, बट किसके पास होगा वो? हो भाई इसका डांस काफ़ी फनी है, सिर्फ हाथ और पैर से डांस कर रहा है वो। अच्छा इन महाशय के पास है, इनसे बात करके देखते हैं।
ओके, इनको वीआईपी रूम पे एंट्री नहीं मिल रही थी, सो इन्होंने वो लीवर चुरा लिया है और ये बोल रहा है अगर हमें वो लीवर चाहिए तो उसे हमें एक ड्रिंक पिलानी पड़ेगी। कोई बात नहीं, यहाँ पे अपने पास ड्रिंक भी है। साले रोबोट्स कब से पीने लगे भाई, वैसे ये पहले इंसान रहे होंगे मुझे लग रहा है। ओके, न्यू आइटम गेंड, हमें वो हैंडल मिल चुका है, अब हम उसमें लगा के देखते हैं भाई। और उस डीजे के आने से पहले हम फटाक से चढ़ जाते हैं इसके अंदर, सॉरी इसके ऊपर। ओ भाई उसको पता नहीं चला, ये सही था। यहाँ पर क्या सीन चल रहा है यार, वो ये क्या मशीनें हैं भाई, यहाँ पर तो 4 बटन्स दिख रहे हैं अपने को। क्या आएगा यार इनको प्रेस करने पर? ये क्या चीज़ है यार, ये कुछ समझ नहीं आ रहा अपने को। ओके, हो सकता है ये वीआईपी रूम तक जाने का कोई रास्ता हो। एक काम करते हैं, हम चारों को बटन को दबा देते हैं और जैसे ये सारे के सारे केबल या जो भी कहें इनको नीचे आ जाएंगे ना, हम जा सकते हैं। ठीक है बिल्ले, आराम से। ओ भाई अपना एक दोस्त तो दिख रहा है जो दूसरी साइड जा रहा है, मतलब हमें इन्हीं के पास चलना है। ठीक है भाई, ये वीआईपी रूम है और चल के मिलते हैं अपने दोस्त क्लेमेंटाइन से। ओ भाई ये क्या सीन चल रहा है यार, क्लेमेंटाइन को किसने किडनैप किया हुआ है? ओ ब्लेजर, ओ भाई ये हरामी बंदा, ये हरामी निकल गया साला ब्लेजर, इसने हमें फंसा दिया है। और ये यार उन ड्रोन से या फिर उन कंपनी वालों से मिला हुआ है। Business is money and I value money way more than friendship. भाई यार क्या हरामखोर आदमी है, रोबोट्स होने के बाद भी इसने इंसानों वाली हरकतें दिखाई दी आखिरकार। बट कोई बात नहीं यार, इसके आगे की कहानी हम कंटिन्यू रखेंगे अपने नेक्स्ट एपिसोड में। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलता हूं मैं आपको किसी और ज़बरदस्त वीडियो के साथ, तब तक मैं आपसे लेना चाहूँगा बाय।